सो हाई गाइस यह मेकप लुक आपने पहले ही देख लिया होगा यह मेकप लुक मैंने किया था 170 रुपीज के ADS के पालट से एक भी चीज बाहर से नहीं ली है यह पूरा मेकप लुक सिरफ एक पालट से किया है लिपस्टिक भी उसमें ही आती है तो वह सब देटेल्स आपको वहां मिल जाएंगी जूलरी डेटेल्स भी आपको वहीं मिल जाएंगी तो आप जाकर पहले वह वीडियो चेक आउट कर ले और उससे पहले वीफोर मेकप स्कंट कर रुटीन भी मैंने आप लोगों के साथ शर्किया है वो भी check out कर लेना eyelashes को आप किस तरीके से लगा सकते हैं वो वीडियो भी मैंने इसी वीडियो के साथ ही shoot किया था same dress में तो आप वो भी check out कर लेना अगर आप beginner हैं तो आपके लिए बहुत ज़ादा help होने वाली है तो इसके साथ साथ आप जो है अभी देखने वाले हो get unready with me with affordable vitamin C products तो क्या होगा कि आपका पूरा का पूरा जो after makeup जो skincare होता है वो हम vitamin C serums के साथ या vitamin C products के साथ करने वाले हैं vitamin C हमारे skin brightening में help करता है और भी बहुत ज़ादा helping करता है जो आगे हम बात करेंगे तो अभी मैंने मैं बालों को बांद लिया है और मैं ये hairband डगा रही हूँ ताकि बाल जो है वो आजकल बहुत उड़े-उड़े रह रहे हैं क्योंकि head wash गया था तो इसलिए मैं उन्हें set कर रही हूँ उसके बाद मैंने eyelasheses जो है वो रिमूव कर दिया है बहुत जादा ऐसे लगता है मतब बहुत हैवी नहीं है पर हाँ एलेशिस निगालके एक रिलाक्स फील होता है गार्नियर का मिसलर वाटर लिया है और उसकी मदद से मैं अपने फेस को जो है वो मेकब को रिमूव कर लूँगी इसे आप after मेकब skin care routine भी बोल सकते हैं तो यहाँ पर में सारे मेकब को अच्छे से रिमूव कर लूँगे मिसलर वाटर आप combination skin type वाले है तो इस्तमाल कर सकते हैं और अगर आप extreme dry skin type वाले हैं और अगर आपके extreme oily skin है तो आप गार्नियर का mistyler water रिस्तमाल कर सकते हैं और extreme dry skin है तो आप oil का या cleansing milk का इस्तमाल कर सकते हैं जूल्री मैं उतार रही हूं यह Jewelry जो है मैंने amazon से purchase की थी तो मुझे काफे अच्छी लगती है अब मैं यहाँ पर face wash करने जा रही हूँ यह है face wash vitamin C, wow का vitamin C face wash पूरी की पूरी range वो vitamin C के आयो है इसके साथ पहले भी मैंने review किया हुआ है मैंने aloe vera face wash का review किया था जो यह brush form में आता है wow की product की यही face wash की यही खास बात होती है क्योंकि यह brush के साथ आता है तो जितनी भी अदब आपको scrubbing करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है सीधी सीधी बात बोलू इससे आपकी cleansing भी हो जाती है और scrubbing भी हो जाती है इसके bristles बहुत ज़्यादा soft है अगर आप full video देखना चाहते हैं तो आप unpray lovely you चानल पे जाकर review video चेक आउट कर सकते हैं सब भी products की review video आ चुकी होगी या आने वाली होगी तो आप एक बार चेक आउट ज़रूर कर लेना उसके बाद face wash करने के बाद मैं यहाँ wow का vitamin c जो pack है वो लगाने वाली हूँ इसकी fragrance जो है वो बहुत जादा अच्छी है और यह जो vitamin c face pack है देख सकते हैं मैं पहले भी लगा चूकी इसके साथ आपको brush भी मिलता है यह spatula kind of brush है जिससे आप अराम से अपने face के उपर ना बिना अपने हाथों को गंदा किये अपने face के उपर पूरा mask एपलाई कर सकते हैं बहुत यह अच्छी layer लगती है और काफी अच्छी fragrance भी आ रही है vitamin c की जैसे orange में से fragrance आती है बिल्कुल exactly वैसी fragrance आ रही है और मुझे काफी ज़दा personalize की fragrance पसंद है और काफी refreshing आपको fill होता है यह vitamin c जो होता है वो आपके skin brightening में आपकी help करता है instant brightness आ जाती है आपके face के उपर तो अगर आप after 30s है नहीं तो एक बार vitamin c products का इस्तमाल करें आपके face के उपर anti aging की जो इतनी भी problem होती है वो दूर हो जाएगी skin पे pigmentation after 30s pigmentation tanning की problem रह जाती है वो भी दूर हो जाएगी तो आप इसे apply करे 15 से 20 मिनट रखे हर रोज नहीं बोल रहे हैं अगर वीक में एक बार भी आपको pample कर लोगे न तो आपके skin काफी जादा अच्छे से glow करेगी और healthy दिखेगी और अपनी एच से कम दिखेंगे तो इस तरीके से आप 20 मिनट तक इसे लगा पूरा ड्राय मत होने दे हलका फुलका ड्राय होने दे और उसके बाद रिमूव कर दे नॉर्मल पाने से आप वाश कर सकते हैं लेकिन मुझे आपको रजल्स तिखाने तसले मैं कैमरा के सामने जो है वेट वाइप से ही इसे क्लीन कर रही हूँ आप देखिए इंस्टेंट ग्लो आ जाता है आप कंपेर कर सकते हैं चीजे आप देख सकते हैं इसे लगाने के इंस्टेंट 20 मिनट बाद ही मेरे फेस पे एक नेचुरल ग्लो आ रहा है अभी फेस वाश में करके आऊंगी तो मैं आपको दिखाऊंगी देखना कितना अच्छे से ग्लो कर रहा है एक नेचुरल हेल्दी स्किन लग रही है आप देख सकते हैं एकदम से स्किन जो है वो ब्राइटन अपो के निकली है तो मुझे काफे ज़्यादा पसंद आया एक तो प्रोड़क्ट की फ्रेग्नेंस बहुत ज़्यादा जरूरी होती है फ्रेग्नेंस बहुत ज़्यादा अच्छी है अजीब सी नहीं है और दूसरा कि यह कितना अच्छे से काम कर रहा है वो आपको इंस्टेंट एक फर्स्ट वाश में ही पता चल जाएगा फर्स्ट ताइम यूस में ही आपको रिजल्ट सेकने को मिल जाएंगे तो एक सैटेस्विक्शन हो जाता है कि हाँ यार यह चीज काम कर रही है तो अगर आपके फेस के उपर एक्नेस या पिंपल्स है तो भी यह काम करेगी विटामिन सी टोनर भी मैं इस्तमाल कर रही हूँ यह पूरी की पूरी रेंज मैं आमाजोन से पर्चेस की थी तो सभी लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे तो यहां मैंने अभी टोनर को एपलाई किया है फेस जो है मास्क लगाने के बाद थोड़ा सा स्किन टोनिंग जो है वो इसलिए यूज की जाती है ताकि आपकी जो ओपन पोर्ज है वो बंध हो जाए उसके बाद अगर आप आप अफ्टर थर्टीज हैं तो आप सिरम ज़रूर अपलाई करें यह भी वाउ का वाइटेमिन सी सेरम है जो कि वाटर बेस्ट है अगर आप एक्स्ट्रीम ओईली स्किन टाइप वाले है तो आप इसे ज़रूर ट्राय करें आपकी स्किन पे काफी अच्छ से काम करेगा और आपकी स्किन को आपकी स्किन को अंदर से रिपेर करता है अगर आप इसे दिन में दो से तीन बार लगाएंगे तो आपकी स्किन इंस्टेंटली ग्लो होनी शुरू हो जाएगी हेल्दी दिखे कि आपकी स्किन तो यह सभी प्रोडक्ट्स मैंने एमाजॉन से पर्चेस की है इनके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है आप सब लोगों कुमारूम है फ्री में प्रोडक्ट कोई नहीं देता है क्योंकि यह वीडियो अभी यह चानल जो है बहुत छोटा है तो अगर आप ऐसी और इंटरस्टिंग और honest reviews देखना चाहते हैं या इसे interesting skincare, body care, hair care वीडियो देखना चाहते हैं तो इस चैनल को subscribe कर ले अब हमने पूरा face जो है वो अच्छे से pamper कर लिया है lips को ignore ना करे तो अगर आप मुझे bot time से follow करते हैं तो आप लोगों को पता होगा मैं इस तरीके से हर रो scrubbing करती हूँ अपने lips की और वही weseline से ही अपने lips को moisturize कर लेती हूँ तो ये हो गया मेरा skin can routine instant glow आप देख सकते हैं कितना अच्छा से काम किया है कितना अच्छा लग रहा है अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे like जरूर करना और इसे अपने friends, relatives के साथ share जरूर करना facebook, instagram, whatsapp जहां आप की मर्जी हो वहाँ पर तो मिलती हूँ फिर आप से एक ने